महाकाली नदी मैं निर्माडाधिन चार लेन को पक्की पूल लाई, सुदुर पस्चिमकै विकास को मेरु दंड को रूप मा हेरियेको छा तोकि एको समय मैं निर्माड समपन्न हुने लक्षे राखियेको चार लेन को पक्की पूल निर्माड मा पछिलो समय विविन्न समस्य हरू देखियेका छन। पूल को डिजाइन मा उत्तर तर्फ दोई किनार र पोखरी को बीच मा तिन-तिन वटा आइसलैंड राखियेको पूल संग जोडियेको पहुचमार्ग तथा अन्य भहुतिक सम्रचना भतकाय पछि साडे 5 करोड बराबर को छेती बेहरू परेको निर्माड कमपनी कुमार सी एस इसी जेभी का मैनेजर तथा एंजिनियर किसोर पांडे बताउनु हुँचा धुंगा नपाय का कारण पूल को डिजाइन ने फेरनु परने अवस्था बहेको छा। तर डिजाइन फेरदा कंक्रीट वा तार जाली लगवन सकीने भःपनी डुंगा को तुलनामा कंक्रीट वा तार जाली प्रयोकरदा आर्थिक भार बर्ने र टिकाउ समेत नहुने प्राविधिक बताउं छन। दुई बर्षमा निर्मार संपन्न हुने गरी दुईजार चोहतर साल भदोव साथ कते समझोता भःको पुल, बंद, हर्ताल, कोरोना महामारी तथा पुल को डिजाइन का कारण। यस अगी दुई पटक म्यात थब भई सकेको छा। पछिलो समय बाडी ले सम्रचना भदकाय पछी पुल निर्मार को काम केही महीना पचाडी धके लिएको इंजिनेर पांडे को भनाई छा। यता महाकाली पुल आयोजना ले भने 80% काम भई रहे काले पुल निर्मार को काम समय में सकी नेदावी गरे को छा। त्यस बाहेक डुणगा को अभाबले पोखरी निर्मार मा केही धिलाई हुने देखिये पनी गड़्डाचव की भनसार काराले रा। मद्यवर्ती बन छेत्र मा परने रुख कटान को काम भई पुल निर्मार को काम समय में समपन्न हुने महाकाली पुल आयोजना का सुपरवाईजर दुर्गा अवस्ती बताउन हुन छा। इमेज समाचार का लागी कंचन पूर्बाट दुर्गाव पाध्याय को रिपोर्ट